देखिए, सबसे पहले COCKROACH की अगर हम बात करें तो these are brown और ब्लैक बॉडीड एनिमल्स। इनका क्लास इंसेक्टा होता है, फाइलम आर्थ्रोपोडा में इन्हें रखा गया है, ठीक है। साइज की अगर बात करें तो साइज इनका 0.25 इंच से लेकर 3 इंच तक हो सकता है, ठीक है। और क्या खास बात है, they are nocturnal omnivore. Nocturnal है, उल्लू की तरह रात में निकलते हैं, और ओमनीवोर मतलब सर्वाहारी हैं, वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों तरह की हैबिट इनमें पाई जाती है, तो ओमनीवोर्स हो जाएंगे। They live in damp places. Damp places मतलब जहां पर नमी होती, किचन में आप देखिए जहां पर आ, बर्तन धुले जाते हैं उस जगह पर आपको COCKROACH मिल जाएंगे। जहां पर नमी, स्टोर हाउस है, जहां पर नमी होगी, डैम्प प्लेसेस वहां पर पाए जाएंगे। They have become resident of human homes and thus are the serious pest and vectors of several diseases. Serious pest, pest वो है जो हमारी फसलों को, हमारे पालतू जानवरों को नुकसान पहुंचाए और ये कई सारी बीमारियों को फैलाने का भी काम करता है। अब सबसे पहले हम आते हैं मॉर्फोलॉजी पर। तो COCKROACH की अगर हम बात करें तो COCKROACH की जो स्पीसीज हमारे सिलेबस में that is Periplaneta Americana, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करें तो मेल के केस में wings extend beyond the tip of abdomen in male. Male के केस में जो विंग्स होते हैं, पंख होते हैं, वो एब्डोमेन के बाद तक पाए जाते हैं, लेकिन फीमेल में ऐसा नहीं होता है। The body of the COCKROACH is segmented. Segmented तो होगी क्योंकि एनिमल किंगडम में आपने पढ़ा है। एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, कॉर्डेटा में सेगमेंटेशन होगा। Divisible into three distinct region, head, thorax और एब्डोमेन। क्या कोई बता सकता है कि हेमी कॉर्डेटा की बॉडी कितने पार्ट में डिवाइड और उनके नाम भी बताने हैं आपको साथ में, ठीक है। 20 सेगमेंट इसकी बॉडी में पाए जाते हैं, ठीक, 20 सेगमेंट एम्ब्रियोलॉजिकली, 6 हेड में होते हैं, 3 थोरैक्स में और 11 एब्डोमेन में होते हैं। लेकिन एडल्ट में all segment of head fuse to form one segment and 10 segment retained in abdomen. तो एडल्ट के केस में हेड में एक सेगमेंट हो जाएगा, थोरैक्स में 3 हो जाएंगे और एब्डोमेन में 10 सेगमेंट होंगे। The entire body is covered by a hard chitinous exoskeleton जो ब्राउन कलर का होता है, इसीलिए COCKROACH ब्राउन कलर का दिखाई देता है, बिल्कुल सही है। प्रोबोसिस, कॉलर, ट्रंक, ये 3 पार्ट होते हैं हेमिकॉर्डेटा की बॉडी में, बिल्कुल सही है। प्रोबोसिस, कॉलर, ट्रंक। प्रियंका।
वर्मा विवेक, अंकित, बिल्कुल सही आंसर है बेटा। चलिए अब देखिए, हर सेगमेंट में बॉडी में जितने भी सेगमेंट पाए जाते हैं, exoskeleton has hardened plate called sclerite. Dorsal side में टर्गाइट टर्म यूज करते हैं और वेंट्रल साइड में स्टर्नाइट टर्म का यूज करते हैं। और ये टर्गाइट और स्टर्नाइट जो होते हैं आपस में ज्वाइंटेड होते हैं एक मेम्ब्रेन के द्वारा, जिसे आर्टिकुलर मेम्ब्रेन या आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन कहा जाता है। आर्थ्रोपोडा है तो इसलिए आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन का नाम दिया जाता है। ये आपको एक फिगर दिया गया यहाँ पर। जो हेड होता है, head is triangular in shape, head triangular shape में होता है, lies anteriorly at right angle to the longitudinal body axis. Head triangular यानी तिकोना हेड होता है इस तरह का, और बॉडी के परपेंडिकुलर पाया जाता है। अभी आपने पढ़ा कि head is formed by the fusion of six segment, ठीक है, and shows great mobility in all direction due to flexible neck. इसकी नेक फ्लेक्सिबल होने की वजह से ये ज्यादा डायरेक्शन में देख सकता है, इसकी मोबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। Head is covered by sclerites in adult. All sclerite of head are fused to form head capsule in cockroach head. चलो छोड़ो ये सब, काम की बातें पढ़ते हैं, ठीक है। अब हेड की बात करें तो यहां पर एक पेयर कंपाउंड आई पाई जाती है, एक पेयर एंटीना पाए जाते हैं, माउथ है यहां पर एंड माउथ पार्ट पाए जाते हैं यहां पर। ये आपको कॉकरोच के माउथ पार्ट दिखाए गए हैं, लेब्रम दिखाया गया है, मैंडिबल दिखाए गए हैं, है ना, मैक्सिला दिखाए गए हैं और ये लेबियम और हाइपोफेरिंक्स दिखाए गए हैं। जहां पर अगर मैंडिबल को आप ध्यान से देखें तो मैंडिबल में ग्राइंडिंग और इंसिजिंग रीजन आपको दिखाए गए। इंसिजिंग मतलब काटने वाले और ग्राइंडिंग मतलब पीसने वाले रीजन। तो देखिए मैंडिबल पेयर्ड होते हैं और मैक्सिला पेयर फॉर्म में पाए जाते हैं। बाकी लेबरम, हाइपोफेरिंक्स और जो लेबियम है ये सिंगुलर स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक, सिंगुलर स्ट्रक्चर होते हैं। यहाँ पर देखो क्या लिखा है, माउथ पार्ट कैसे हैं, biting and chewing type of mouth part पाए जाते हैं। लेब्रम को अपर लिप कहा जाता है, लेबियम को लोअर लिप के नाम से जाना जाता है, ठीक है। लेब्रम अपर लिप और लेबियम जो होता है ये लोअर लिप के नाम से जाना जाता है। आज ये क्वेश्चन मैंने सुबह कराया था कि salivary duct of cockroach open at hypopharynx, ठीक है, और हाइपोफेरिंग्स टंग की तरह काम करती है, हाइपोफेरिंग्स टंग की तरह काम करती है। मैंडिबल की अगर बात करें तो मैंडिबल का काम होता है ग्राइंडिंग एंड मैस्टिकेशन, ठीक है, ये खाने को कट करने का, ग्राइंड करने का और मैस्टिकेट करने का काम करता है। तो कॉकरोच के माउथ पार्ट को आपने देखा कि बाइटिंग एंड चीविंग टाइप के माउथ पार्ट होते हैं।
थोरैक्स में तीन पार्ट होते हैं, थोरैक्स तीन पार्ट में डिवाइड होता है, जिनको कहते हैं prothorax, mesothorax and metathorax. The head is connected with thorax by a short extension of prothorax known as neck, और नेक की वजह से ही हेड में मोबिलिटी काफी ज्यादा होती है, लेकिन नेट, नेक एक्चुअली एक एक्सटेंशन है किसका, प्रोथोरैक्स का एक्सटेंशन होता है। अब हर थोरेसिक सेगमेंट से एक पेयर वॉकिंग लेग निकलते हैं और तीन थोरेसिक सेगमेंट हैं, इसीलिए तीन पेयर लेग हो जाएँगी। तो एक होंगी प्रोथोरेसिक लेग जो प्रोथोरेक्स से निकलेंगी, जो मीजो से निकलेंगी मीजोथोरेसिक लेग, और जो मेटाथोरेक्स से निकलेंगी उन्हें मेटाथोरेसिक लेग कहा जाएगा। इसलिए कॉकरोच में ट्राइपीडल लोकोमोशन, हम लोगों में कौन सा लोकोमोशन है बताइए? All the three pair of jointed leg are similar in structure, ठीक। तो कॉकरोच में ट्राइपीडल लोकोमोशन होता है, हम लोगों में किस तरह का लोकोमोशन पाया था बताइए जल्दी से। अब विंग दो पेयर होते हैं, first pair of wing arises from mesothorax and second pair from metathorax, so wings are absent from prothorax. Prothorax से विंग अराइज नहीं करते। हम लोगों में बाइपीडल लोकोमोशन पाया जाता है, ठीक, बाइपीडल लोकोमोशन प्रेजेंट होता है। अब देखिए जो फोर विंग्स या मीजोथोरेसिक विंग है इन्हें टेगमिना या इलेक्ट्रा या विंग कवर कहा जाता है। These are opaque, dark and leathery and cover the hind wing when at the rest. यानी फोर विंग का काम उड़ने में नहीं है। The hind wing are transparent membranous, यानी पतले होते हैं, and are used in flight. Hind wing flight में उड़ने में सहायक होते हैं। जो फोर विंग यानी मीजोथोरेसिक विंग होते हैं उन्हें सुरक्षित करते हैं, प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं, कवर करने का काम करते हैं, इसलिए इन्हें विंग कवर कहा जाता है, ठीक है। फोर विंग को विंग कवर का नाम दिया जाता है क्योंकि ये उड़ने में सहायक नहीं होते हैं। अब देखिए करें metathoracic wing form the basis of sexual dimorphism. In female these wing extend up to the tip of abdomen, while in male these wing extend beyond the tip of abdomen. यही बात शुरुआत में मैंने बताई थी कि मेल में जो विंग होते हैं वो एब्डोमेन के बाद तक एक्सटेंड करते हैं। The abdomen in both male and female consist of 10 segment. Thorax हो गया, थोरेसिक रीजन में विंग और लेग निकला है। अब एब्डोमेन रीजन की बात करते हैं, दोनों में 10 सेगमेंट होते हैं, लेकिन फीमेल में only 7 and male only 9 segment are distinct, एकदम क्लियर नजर आते हैं। Abdomen of male cockroach is longer than female cockroach. Male bear a pair of short thread like anal style, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही कॉकरोच के बारे में पूछा जाता है, एनल स्टाइल का, which are absent in female, और यही मैकेनिज्म है सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म की। अच्छा, कॉन्ड्रिक्थीज में सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म किस तरीके से हम करते हैं बताइए?
Anal style are paired unsegmented structure present in ninth abdominal segment of male cockroach only. Male cockroach के नाइन्थ एब्डोमिनल सेगमेंट में ये प्रेजेंट होते हैं इन बोथ सेक्सेस। यहाँ पे बच्चा बहुत कंफ्यूज होता था। Tenth segment bear a pair of jointed filamentous structure called anal cirri. Anal cirri जो होते हैं बेटा वो मेल और फीमेल दोनों में पाए जाते हैं। एस्केरिस कॉकरोच दोनों में सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्रेजेंट होती है। हाँ, कॉन्ड्रिक्थिस में क्लैस्पर मेल में पाए जाते हैं और यहां पर एनल स्टाइल मेल में पाई जाती हैं। अब आते हैं एनाटॉमी, और एनाटॉमी में सबसे पहले डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं। तो इनकी जो एलिमेंट्री कैनाल है वो डिवाइड होती है तीन रीजन में। एक को कहते हैं फोरगट, मिडगट और हाइंड गट का नाम दिया जाता है। पहले फोरगट की बात कर लेते हैं। जो फोरगट है इसमें क्या क्या होता है? माउथ, सीक्वेंस याद करना, पूछा गया आपके एग्जाम में NEET में, pharynx, oesophagus, crop and gizzard. Crop और गिजर्ड और किस एनिमल में पाए जाते हैं, जल्दी से कमेंट करिए। क्रॉप और गिजर्ड और कहां पर मिलेंगे? Foregut and hindgut are internally lined by cuticle, but cuticle is absent in midgut. ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। क्रॉप और गिजर्ड तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। ये देखिए क्रॉप, ये देखिए बहुत बड़ा हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है ना, क्रॉप जो नजर आ रहा है ये क्रॉप काफी देखिए कितना बड़ा है ये, है ना क्रॉप। और ये गिजर्ड आपको छोटा सा दिखाया गया। जो क्रॉप है यहीं पर फूड को स्टोर किया जाता है। हम लोगों में फूड कहाँ स्टोर होता है? ह्यूमन की अगर बात करें तो ह्यूमन में फूड को कहां पर स्टोर करते हैं? हाँ, बर्ड में, बर्ड में क्रॉप और गिजर्ड प्रेजेंट होता है, बिल्कुल सही है। पेयर्ड सलाइवरी ग्लैंड पाई जाती है, पेयर्ड सलाइवरी ग्लैंड यहां पर प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड यहां पर पाई जाती हैं, ठीक है। अब देखिए crop used for storing of food, ठीक है, और हमारा जो हमारे एलिमेंट्री कैनाल में स्टमक फूड को स्टोर करता है, जबकि कॉकरोच में क्रॉप फूड को स्टोर करने का काम करता है। Crop is the widest part of alimentary canal, ये सबसे चौड़ा हिस्सा, वाइडेस्ट पार्ट होता है। अच्छा बताइए ह्यूमन में वाइडेस्ट पार्ट क्या है एलिमेंट्री कैनाल का? अब क्रॉप के बाद अगला रीजन क्या आता है? गिजार्ड। गिजार्ड क्या होता है? गिजार्ड में पाए जाते हैं six highly chitinous plate called teeth. Gizzard बहुत इंपॉर्टेंट। गिजर्ड के अंदर सिक्स हाईली काइटिनस प्लेट पाई जाती है जिन्हें टीथ का नाम दिया जाता है। अच्छा, हमारी बॉडी में भी सबसे एलिमेंट्री कैनाल में सबसे वाइडेस्ट पार्ट स्टमक होता है, यहां पर क्रॉप सबसे वाइडेस्ट पार्ट होता है। Gizzard help in the grinding of food particle, है ना। तो ग्राइंडिंग का काम कौन करता है? कॉकरोच में ग्राइंडिंग का काम और कौन करता है? दो चीजें मैंने बताई हैं, दोनों नाम जल्दी से बताइए। अब आते हैं मिडगट की बात करते हैं, ठीक है। मिडगट की अगर बात की जाए तो मिडगट में Six to eight, six to eight blind tubule called hepatic और gastric caeca is present at the junction of foregut and midgut which secrete digestive juice. That is the important question. 6 से 8 हेपेटिक सीकी प्रेजेंट होती हैं junction of foregut and midgut. Maxilla नहीं, मैंडिबल और गिजार्ड, मैंडिबल और गिजार्ड ये ग्राइंडिंग का काम करते हैं, ठीक है, मैंडिबल और गिजार्ड ग्राइंडिंग का काम करते हैं। अब देखिए, at the junction of midgut and hindgut is present is 100 to 150 yellow coloured Malpighian tubule. और मालपीजियन ट्यूब्यूल का काम क्या होता है? एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को रिमूव करने का, यानी एक्सक्रीशन करने का काम करते हैं। खत्म। तो फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे हेपेटिक सीकी और मिडगट और हाइंडगट के जंक्शन पे मालपीजियन ट्यूब्यूल होते हैं। अब आते हैं hindgut. Hindgut is broader than midgut, ठीक, और इसके तीन पार्ट हैं, इलियम, कोलन, रेक्टम। बहुत इंपॉर्टेंट है, इलियम, कोलन, रेक्टम तीन पार्ट होते हैं। यहां कोई सीकम नहीं है, कोई डिओडेनम जेजुनम नहीं है, है ना। जैसे हम लोग अपने बॉडी में पढ़ते हैं duodenum, jejunum, ileum, caecum, colon, rectum नहीं, यहां पर केवल इलियम, कोलन, रेक्टम होते हैं और रेक्टम एनस के द्वारा बॉडी के बाहर की तरफ ओपन हो जाता है। तो ये हो गया एलिमेंट्री कैनाल। अब आते हैं एब्डोमेन की बात करते हैं। एब्डोमेन नहीं, ये तो आपका है circulatory system, blood vascular system और circulatory system, blood vascular system. अब आर्थ्रोपोडा में बात करें तो ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है, खत्म, है ना, ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। और यहां पर जो ओपन स्पेसेस पाए जाते हैं उन्हें हीमोसील का नाम दिया जाता है। सबसे खास जो बात है, ठीक है, यहां पर ब्लड है वो नो रेस्पिरेटरी पिगमेंट, ब्लड में हीमोग्लोबिन, हीमोसाइनिन कुछ नहीं होता है। So it is colourless and called haemolymph. यहां ब्लड को हीमोलिम्फ कहते हैं और हीमोलिम्फ के अंदर कलरलेस प्लाज्मा और हीमोसाइट पाई जाती है। यहां कोई आरबीसी नहीं, यहां पर हीमोसाइट प्रेजेंट होती है। Due to absence of respiratory pigment, blood has no role in respiration. Blood cell are phagocytic in nature. तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इंसेक्ट के, इंसेक्ट के ब्लड में कोई भी रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं पाया जाता है, इसे हीमोलिम्फ कहा जाता है। हार्ट की अगर बात की जाए तो इनका जो हार्ट होता है बेटा, इनके हार्ट में 13 चैम्बर प्रेजेंट होते हैं, ठीक, 13 चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है।
13 चैम्बर्ड हार्ट प्रेजेंट होता है। हमारा हार्ट कितने चैम्बर का है? चार का, इनका 13 चैम्बर का। 13 चैम्बर्स, जिनमें से पहले तीन चैम्बर जो होते हैं वो थोरेसिक सेगमेंट में होते हैं और बाकी जो 10 चैम्बर होते हैं एब्डोमिनल रीजन में होते हैं। भाई थोरेसिक सेगमेंट तीन होते हैं, एब्डोमिनल सेगमेंट 10 होते हैं। थोरेसिक सेगमेंट में तीन चैम्बर हो गए और एब्डोमिनल सेगमेंट में 10 चैम्बर हो गए, 13 चैम्बर यहाँ पर हो जाएँगे। Heart of cockroach is neurogenic, ठीक है। न्यूरोजेनिक का मतलब यह है कि हार्ट बीट को नर्व इंपल्स के द्वारा स्टिमुलेट किया जाता है या जनरेट किया जाता है। हमारा हार्ट कैसा है जल्दी से आप बताइए। There are 12 pair of triangular alary muscles are present. 12 pair alary muscles यहां पर प्रेजेंट होती हैं। फिगर आपको दिखाई गई है, देखिए ये एलरी मसल आपको दिखाई गई है ना, ये एलरी मसल है और चैम्बर है। तो 13 चैम्बर होते हैं और 12 पेयर एलरी मसल्स यहां पर प्रेजेंट होती हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो blood do not play any role in the respiration at is does not have haemoglobin, ठीक है, हीमोग्लोबिन नहीं यहां पर। अब रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो रेस्पिरेशन के लिए ट्रैकिया प्रेजेंट होते हैं। ट्रैकियल सिस्टम पाया था, आप पहले से जानते हैं ना। हाँ, हमारा हार्ट होता है मायोजेनिक, मायोजेनिक हार्ट, ट्रैकिया पाए जाते हैं। तो trachea open through 10 pair of, ये 10 pair important, 10 pair of small hole called spiracle. तो ट्रैकिया एनवायरनमेंट में ओपन करते हैं 10 पेयर स्पाइरेकल के द्वारा, और जो स्पाइरेकल होते हैं ये हमारे नॉस्ट्रिल के इक्विवेलेंट होते हैं, स्पाइरेकल नॉस्ट्रिल के इक्विवेलेंट होते हैं। 10 पेयर टोटल स्पाइरेकल हैं, शुरुआत के 2 पेयर थोरैक्स में पाए जाते हैं और 8 पेयर जो स्पाइरेकल होते हैं एब्डोमिनल रीजन के अंदर प्रेजेंट होते हैं। चलो इतना काम भर का हो गया। अब आते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। एक्सक्रीशन कैसे होता है? मालपीजियन ट्यूब्यूल के द्वारा, ठीक, मालपीजियन ट्यूब्यूल। मालपीजियन ट्यूब्यूल में ग्लैंडुलर और सीलिएटेड सेल पाई जाती हैं, ठीक है। और जो नाइट्रोजनस वेस्ट होता है कॉकरोच में क्या है? यूरिक एसिड होता है, ठीक, यूरिक एसिड, और इसीलिए इन्हें यूरिकोटेलिक नाम दिया जाता है ना, इनसे को यूरिकोटेलिक कहते हैं। मालपीजियन ट्यूब्यूल के अलावा फैट बॉडी, नेफ्रोसाइट और यूरिकोज ग्लैंड भी एक्सक्रीशन में मदद करते हैं, ठीक है, ये भी एक्सक्रीशन में मदद करते हैं। अब आते हैं नर्वस सिस्टम। जो इनका नर्वस सिस्टम होता है ये फ्यूज्ड सेगमेंटली अरेंज्ड गैंग्लिया से बना होता है और यहां पर paired longitudinal connect, connective on the ventral side. तो वेंट्रल पेयर्ड नर्व कॉर्ड यहां पर पाया जाता है ना, ये देखिए लिखा भी है, ventral nerve cord is the common structure between earthworm and cockroach. Actually ये नॉन कॉर्डेट का फीचर होता है, ठीक है, नॉन कॉर्डेट का फीचर होता है। द डबल वेंट्रल, यही सबसे ज्यादा पूछा था, double ventral nerve cord, double ventral nerve cord that is the very good, ठीक है, वेरी गुड।
Double ventral nerve cord. अब देखो, the head hold a bit of the nervous system. बहुत बढ़िया सवाल, ये भी neet में पूछा गया है। हेड में नर्वस सिस्टम का बहुत कम हिस्सा, ए बिट मतलब बहुत कम हिस्सा पाया जाता है। While the rest is situated along the ventral part of the body. So now you can understand that if the head of a cockroach is cut off, it will live for as long as 1 week. अगर इसके हेड को अलग कर दिया जाए बॉडी से तो एक हफ्ते तक कॉकरोच जिंदा रह सकता है, क्योंकि इसके नर्वस सिस्टम का बहुत कम हिस्सा इसके हेड में प्रेजेंट होता है। अब देखो हेड रीजन में ब्रेन, ब्रेन को कौन रिप्रेजेंट करता है? Supra oesophageal ganglion, that is form by the fusion of 3 ganglia, है ना। और जो सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन है that supplies nerve to the antennae and the compound eye. Antennae is the plural form of the antenna. अब आते हैं सेंस ऑर्गन। सेंस ऑर्गन क्या है? Antennae, eyes, compound eye, maxillary palp, labial palp, anal cirri etcetera. ठीक है, कंपाउंड आई की अगर हम बात करें तो एक पेयर आई यहाँ पर पाई जाती है और एक आई में 2000 हेक्सागोनल, हेक्सागोनल मतलब इस आकार की हेक्सागोनल ओमेटीडिया प्रेजेंट होती है। ठीक है, with the help of several ommatidia a cockroach can receive several images of an object. एक ऑब्जेक्ट की कई सारी इमेज बनती है जिसे मोज़ेक विजन या अपोजिशन इमेज का नाम दिया जाता है। विद, बहुत important, more sensitivity but less resolution. ठीक, more sensitivity but, uh, being common during night, hence called nocturnal vision. तो जो मोज़ेक विजन इसे नॉक्टर्नल विजन कहते हैं क्योंकि ये नाइट में कॉमन होता, सेंसिटिविटी ज्यादा है लेकिन रेजोल्यूशन कम होता, मतलब दिखाई तो देता लेकिन क्लियर इमेज का फॉर्मेशन नहीं होता है। एंडोक्राइन सिस्टम में कोई बहुत इंपॉर्टेंट बात नहीं है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, reproductive system. Cockroaches are dioecious, मतलब ये यूनिसेक्सुअल नेचर के होते हैं and both sexes have well developed reproductive organ. Earthworm कैसा होता है आप बताइए? अर्थवर्म कैसा होता है? अर्थवर्म होता है मोनोइसियस नेचर का। अच्छा, ह्यूमन कैसा होता है? दे एग्जिबिट सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म। ठीक है, कैसे? मेटाथोरेसिक विंग मेल में एब्डोमेन के बाद तक एक्सटेंड करते हैं। एनल स्टाइल केवल मेल में, फीमेल में नहीं पाई जाती है। ठीक है, ह्यूमन कैसा है? कुछ लोग ह्यूमन को बता रहे हैं मोनोइसियस।
अबे मोनोइसियस मतलब बाइसेक्सुअल, तो तुम बाइसेक्सुअल हो, इतने गधे हो, अपने बारे में नहीं पता है कि मोनो, मोनोइसियस है कि डायसियस। ये देखो मोनोइसियस लिखे बैठे हैं, हद किए हैं। ऊपर वाला ऐसा बनाता ना तो ऐसे ताली बजा रहे होते, नालायक। चलो पहले बात करते हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या है? Testis, vas deferens, ejaculatory duct, seminal vesicle, mushroom shape gland. These are important, mushroom shape gland, seminal vesicle वाला point important, phallic gland and phallomere. ठीक है, अब देखो अगर यहां पर देखो काम की बातें हम कर लेते हैं, यहां पर जो इंपॉर्टेंट है, जो वन पेयर टेस्टिस होते हैं कहां पर पाए जाते हैं? Fourth to sixth abdominal segment. हर चीज आप याद कर नहीं पाओगे, जितनी जरूरी बातें आपको याद करनी है। मशरूम शेप्ड ग्लैंड, इन्हें यूट्रिकुलर ग्लैंड भी कहा जाता है, कहां पर है? सिक्स टू सेवेंथ सेगमेंट। ठीक है, सिक्स टू सेवन सेगमेंट, और ये एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड होती है। अच्छा ह्यूमन में बता सकते हो, ह्यूमन में एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड कौन सी होती है? The external genitalia are represented by male gonapophysis और फेलोमियर, ये बहुत important. Phallomere is the external genitalia, these are chitinous asymmetrical structure, chitinous asymmetrical structure. अच्छा ये बताओ कि अगर ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन में मेल में, ह्यूमन मेल में एक्सटर्नल जेनिटेलिया क्या है? ह्यूमन मेल में एक्सटर्नल जेनिटेलिया क्या है? फेलोमियर तीन होते हैं, फेलोमियर तीन होते हैं, एक होता है राइट, एक लेफ्ट और एक वेंट्रल होता है। और जो लेफ्ट फेलोमियर होता है इसके पास स्यूडो पेनिस पाया जाता है जो कि कपुलेशन में मदद करता है। फेलिक ग्लैंड या इन्हें कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड कहा जाता है, ये अनपेयर्ड ग्लैंड होती हैं। अगर हम मेल की बात करें तो मेल में जो पेनिस होता है वो एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है ह्यूमन के केस में। यहां पर पेनिस नहीं लेकिन स्यूडो पेनिस पाया जाता है, है ना, फेलोमियर। जो लेफ्ट फेलोमियर है उसमें स्यूडो पेनिस नाम का स्ट्रक्चर पाया जाता है और फेलोमियर को यहां पर एक्सटर्नल जेनिटेलिया कहते हैं। तो कंपेयर जब तक नहीं करेंगे तब तक आप एग्जाम में नहीं कर पाएंगे। चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। हम्म, sperm are stored in the seminal vesicle, ये बहुत इंपॉर्टेंट। स्पर्म को सेमाइनल वेसिकल के अंदर स्टोर किया जाता है और सारे स्पर्म का को आपस में चिपका के एक बंडल तैयार करते हैं स्पर्म का, जिसे स्पर्मेटोफोर का नाम दिया जाता है। स्पर्म के बंडल को क्या कहते हैं? स्पर्मेटोफोर का नाम दिया जाता है।
फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ओवरीज हो जाएंगी, oviduct, vagina, genital chamber, spermathecae, collateral gland. वहां पर थी कॉन्ग्लोबेट, यहां पर कोलेटीरियल गोनेपोफाइसिस। तो यहां स्पर्मेथिकी इंपॉर्टेंट है, वहां पर सेमाइनल वेसिकल इंपॉर्टेंट थे, वहां मशरूम शेप ग्लैंड थी, यहां कोलेटीरियल ग्लैंड है। फीमेल में सेवेंथ स्टर्नम बोट शेप का होता है और ये एर्थ और नाइन्थ स्टर्नम के साथ मिलके एक ब्रूड या जेनाइटल पाउच का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। दो लार्ज ओवरीज होती हैं जो सेकंड से सिक्स्थ एब्डोमिनल सेगमेंट तक पाई जाती हैं। टेस्टिस कहां पे था? जल्दी से लिखो, बताओ टेस्टिस कहां पर था? ओवरीज सेकंड से सिक्स्थ सेगमेंट तक हैं, टेस्टिस कहां पर थे? हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया का नाम नहीं लेते हैं, बहुत बढ़िया। ईच ओवरी, ईच ओवरी बहुत इंपॉर्टेंट है, group of 8 ovarian tubule और ओवेरियोल। एक ओवरी में 8 ओवेरियोल पाए जाते हैं और हर ओवेरियोल के अंदर एक एग डेवलप होता है। A pair of spermatheca is present in the sixth segment. देखो टेस्टिस चौथे से छठे सेगमेंट तक होते हैं, ओवरीज दूसरे से छठे सेगमेंट तक हैं, और अगर आप बात करते हैं स्पर्मेथिका तो ये सिक्स्थ सेगमेंट में प्रेजेंट होती हैं। स्पर्मेथिकी क्या करते हैं? Spermathecae receive sperm from the male during copulation. Seminal vesicle के अंदर मेल स्पर्म को स्टोर करता है और कपुलेशन के बाद फीमेल स्पर्मेथिकी के अंदर स्पर्म को स्टोर करने का काम करती है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो जाएगा, एक्सटर्नल वाले आपने याद ही रखे थे, है ना। In female genital pouch the fertilized egg are encased in capsule called oothecae, या सिंगुलर फॉर्म में उथीका कहते हैं। फर्टिलाइज्ड एग को एक कैप्सूल के अंदर बंद कर दिया जाता है जिसे उथीका कहते हैं। उथीका 8 एम एम लॉन्ग होता है, ये आप याद कर सकते हैं, ठीक है। उथीका 8 एम एम लॉन्ग होता है। और अगर हम बात करते हैं यहां पर on an average female produce 9 to 10 oothecae each containing 14 to 16 egg. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर हो सकते हैं। Number of fertilized egg in ootheca is 16 in 2 rows, क्योंकि दो ओवरी हैं, एक ओवरी में 8 ओवेरियोल है तो दो ओवरी में 16 ओवेरियोल हो जाएंगे, 16 ओवेरियोल में 16 एग होंगे और 16 एग जब होंगे तो 16 एग का फर्टिलाइजेशन होगा, 16 जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाएगा। Female produces 10 to 40 ootheca in life time. The development of Periplaneta americana is paurometabolous. ये इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी में दिया, paurometabolous meaning there is development through nymphal stage, ठीक है। The nymph look very much like adult. The nymph grows by molting about 13 time to reach the adult stage. तो 13 चैम्बर का हार्ट भी पाया जाता है और 13 बार यहां पर मॉल्टिंग होती है, यानी निम्फ से एडल्ट तक बनने में 13 बार मॉल्टिंग होती है, ये आप याद रखेंगे।
The next to last nymphal stage has wing pad but only adult cockroach have wing. यानी आखिरी स्टेज से पहले विंग पैड आ जाते हैं, लेकिन केवल एडल्ट कॉकरोच में ही विंग्स प्रेजेंट होते हैं। ज्यादातर जो स्पीसीज होती है उनका कोई इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं होता है, ठीक। ये पेस्ट की तरह काम करते हैं और ये डिस्ट्रॉय करते हैं हमारे फूड को और उसको कंटामिनेट कर देते हैं अपने एक्सक्रीटा के द्वारा, अपनी फिशेस के द्वारा। They can transmit a variety of bacterial diseases by contaminating food material. कई सारी बैक्टीरियल डिजीजेस को ट्रांसपोर्ट करने का भी काम करते हैं।